नमस्कार दोस्तों, क्या आप जानते हैं भारत का सम्विधान आपको क्या अधिकार देता है? आज हम बात करेंगे मौलिक अधिकारों की, ये वो ताकते हैं जो आपको एक सम्मान जनक जिन्दगी जीने का हक देती हैं, लेकिन क्या आप इन्हें आसानी से याद रख पाते हैं? अगर नहीं, तो ये वीडियो आपके लिए ही है, आज ही लाइक और सब्सक्राइब कर क्योंकि हम आपको एक आसान तरीका बताएंगे, जिससे आप अपने मौलिक अधिकारों को कभी नहीं भूलेंगे. मौलिक अधिकार क्या हैं? मौलिक अधिकार वे अधिकार हैं, जो नागरिकों को राज्य द्वारा प्रदान किये जाते हैं, और उन्हें जीवन जीने, वि मानता का अधिकार, यह अधिकार सभी नागरिकों को जाती, धर्म, लिंग, जन्मस्थान या सामाजिक स्थिति के आधार पर भेदभाव से बचाता है. उदाहरण, अनुच्छेद, 15.1 कि अनुसार, धर्म, मूलवंश, जाती, लिंग, जन्मस्थान या इन में से किसी भी अधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा. उदाहरण, अनुच्छेद, 23 के अनुसार, मानव तसकरी और बंधुआ मजदूरी का प्रतिशेद है. धर्म की स्वतंतरता का अधिकार, यह अधिकार नागरिकों को अपनी पसंद के धर्म का पालन करने, प्रचार करने और धार्मिक संस्थानों की स्थापना करने की स्वत उदाहरण, अनुच्छेद, 25 के अनुसार, सभी नागरिकों को अन्तहकरण की स्वतंतरता और अपनी पसंद के धर्म का पालन करने का अधिकार है. वाहें समवैधानिक उप्चारों का अधिकार, यह अधिकार नागरिकों को मौलिक अधिकारों के उलंगन के मामले में न्यायालयों से राहत पाने का अधिकार प्रदान करता है. उदाहरण, अनुच्छेद, 32 के अनुसार, नागरिकों को मौलिक अधिकारों के उलंगन के मामले में सीधे सर्वोच न्यायालाय में याचि का दायर करने का अधिकार है याद रखना थोड़ा मुश्किल हो सकता है इसलिए आईए, इसे आसान बनाएं, मिलिए, सभी शिशु स्वस्थ रहें से, यह एक मेमोरी टूल है, जो आपको इन फंडमेंटल राइट्स विद आर्टिकल के साथ याद रखने में मदद करेगा तो चलिए, शुरू करते हैं सह से, समता का अधिकार, अनुच्छेद 14-18, भीह से, स्वतंतरता का अधिकार, अनुच्छेद 19-22, शिह से, शोषन के विरुध अधिकार, अनुच्छेद 23-24, शोह से, धर्म की स्वतंतरता का अधिकार, अनुच्छेद 25-28, स्वह से, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अ आरार भी जैसी परिक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं और सटिक और महत्पुर्ण समानिक ग्यान की आवाश रखता है तो हमारे चैनल वन मिलियन जीके को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहे हम निशित रुप से आपकी परिक्षाओं की तैयारी में मदद करेंगे और आपके समानिक ग्यान को मजबुत और सुरक्षित बनाएंगे धन्यवाद और जै हिंद